स्वागत है आपका Indian Foods with Usha में। आज हम बनाएँगे चटपटी मिक्स नमकीन, जिसे आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। यहाँ हमने चार उबले हुए आलू लिया है। आलू थोड़ा सा गर्म है, इसे हाथ से मसलते हुए थाली में डाल दें और फोड़ लें। तो आप इसे चाहे मैसर से भी मैश कर सकते हैं या कद्दूकस कर सकते हैं। यहाँ हमने आधा कप बेसन लिया है। बेसन को थोड़ा थोड़ा डालते जाएँगे और आलू में इसे अच्छी तरह से मिलाते जाएँगे। इकट्ठा बेसन नहीं डालेंगे, नहीं तो सेव बनाने वाला आलू या तो बहुत ज़्यादा सूखा हो जाएगा या तो बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा इस तरह से बेसन में डालते जाएँ और इसे फेंटते जाएँ या आटे की तरह गूँथते जाएँ। आधा कप बेसन और ले लेते हैं। तो एक कप हमने बेसन का पूरा प्रयोग किया है। आधे छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें, आधे छोटी चम्मच नमक, आधे छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधे छोटी चम्मच गरम मसाला और आधी छोटी चम्मच हींग डाल दें। एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दें। कटोरी पर थोड़ा सा ऑयल लगा लें और इसे फैला दें। इसी कटोरी से इसे आप अच्छी तरह से मैश कर लें ताकि सेव बनाने में इसमें कोई गुठलियाँ न रहें और इसे अच्छी तरह से मिला लें। हाथ पे थोड़ा सा ऑयल लगाएँ और बेसन को चिकना कर लें। अब हाथ पे थोड़ा सा ऑयल फिर से लगा लेते हैं। बेसन में से आधा बेसन को हाथ पर ले लेते हैं और लंबा रोल तैयार कर लेते हैं इस तरह से। आधे बेसन को रहने देते हैं। अब चटनी जार लेते हैं, दो हरी मिर्च डाल देते हैं और एक कप हरा धनिया डाल देते हैं। दो चम्मच पानी डाल देते हैं और इसकी चटनी तैयार कर लें। तो यहाँ हमने बारीक चटनी तैयार कर लिया है। अब सेव बनाने वाला सांचा या मोल्ड लें। इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा लें और इस जाली पर भी हम लगा लेते हैं। इसे सांच में डाल दें और इसके ऊपर इस मोल्ड को इस तरह से सेट कर लें। अब इसमें हम बनाए हुए बेसन का रोल को डाल देते हैं। ऊपर से इसके ढक्कन को बंद कर दें और ये अलग रख दें। अब बचे हुए आधे बेसन में इस चटनी को मिला दें और अच्छी तरह से फेंट लें। इस तरह से ये अभी सूखा है तो हम थोड़ा सा मिक्सर जार को धुल करके पानी डाल देते हैं। आधा कप चावल का आटा डाल दें इसे कुरकुरा होने के लिए और थोड़ा सा पानी डाल दें। सबको अच्छी तरह से मिला लें। तो इस तरह से हमने बूंदी बनाने के लिए तैयार कर लिया और सफ़ेद नमक डाल दें और अच्छी तरह मिलाकर छोड़ दें। कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल को अच्छी तरह से गर्म कर लें और आंच धीमी कर दें। धीमी आंच पर ही हमें सेव को बनाना है। तेज़ आंच रहेगा तो ये तुरंत जल जाएगा और हाथ भी जल जाएंगे। तो आप धीमी आंच पर ही सेव को फ्राई करें। बीच बीच में इस तरह से चलाते रहें ताकि सेव जो है एक दूसरे के ऊपर ना रहे और एक तरफ हो जाने के बाद इसे दूसरी तरफ पलट दें। तो दोनों तरफ से इसे हमें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। सेव तैयार है, इसे बाहर निकाल लें और इसी प्रोसेस से सारे सेव को तैयार कर लें।
दूसरे सेव को भी हमने बना लिया और कुछ सेव को हम डार्क ब्राउन कर लेंगे। अब बूंदी बनाने के लिए हमने मशीन लिया है। इसकी जगह पर आप इस पलटे का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब इसके ऊपर दो चम्मच बैटर डाल दें और इस तरह से इसे फैलाते हुए निकालें तो नीचे से बूंदी निकलना शुरू हो जाएगा। इसे झाड़ करके हटा दें। इसे बीच बीच में चलाते रहें और छलनी में इसे बाहर निकाल लें। दोबारा बूंदी को इसी तरह से बना लेते हैं। तो ये बूंदी अभी पूरी तरह से पकी नहीं है और कुरकुरी नहीं हुई है, ये देखिए। तो जब आधा बूंदी पक जाए तो इसी में उस बूंदी को मिला देते हैं और साथ में इसे हम कुरकुरा होने तक फ्राई कर लेते हैं। तो बूंदी तैयार है, इसे हम छलनी में बाहर निकाल लेते हैं और ये देखिए बूंदी काफ़ी क्रिस्पी हो गई है। अब इसी तेल में एक कप मूंगफली डाल दें और मूंगफली को तेल में डुबोते रहें और ऊपर उठाते रहें। इसे गर्म करते रहें और ठंडा करते रहें। इस तरह से हमने सारे मूंगफली को तल लिया है। ये देखिए, अब इसी जाली में एक कप मखाना डाल दें। मखाने को भी इसी प्रोसेस से हमें तल लेना है। तीन चार करी पत्ते इसको भी तेल में गर्म कर लें इस तरह से। इसी में थोड़ा सा कटा हुआ नारियल तो नारियल को भी इस तरह हम फ्राई कर लिया। मटर को भी इस तरह से फ्राई कर लें। इसे कढ़ाई में ना डालें, नहीं तो मटर पूरी तरह से फैल जाएगा और ये कढ़ाई से बाहर आ जाएगा। तो मटर को भी इस तरह से हमें क्रिस्प कर लेना है। अब दूसरी कढ़ाई में एक चम्मच गर्म ऑयल डाल दें और यहाँ हमने पतला वाला पोहा लिया है। पोहे को तेल में डाल दें। इसे भून लें तो धीमी आंच पे इसे हमें भूनना है। स्वाद अनुसार सफ़ेद नमक डाल दें और कुरकुरा होने तक पोहे को भून लेना है। तो देखिए पोहा कुरकुरा हो गया है। अब इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो एक चम्मच चाट मसाला पाउडर, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच काला नमक, इन सबको अच्छी तरह से मिला दें। एक छोटी चम्मच हींग, इसे भी अच्छी तरह से मिला लें। अब एक बड़ी थाली लें और इसमें सेव को डाल दें। हल्के हाथ से इसे तोड़ लें। इसमें बूंदी को डाल दें, मटर डाल दें, मूंगफली डाल दें, मखाना डाल दें और ये चूड़ा या पोहा डाल दें, मसाला डाल दें, सबको अच्छी तरह से मिला लें। इस तरह से आप नारियल भी डाल दें और करी पत्ते को भी डाल दें। इस तरह से आप नमकीन बनाएँ, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब।